Hey guys, welcome back to my channel. I hope कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और अपनी pregnancy को एंजॉय कर रहे होंगे। आज इस वीडियो में मैं शेयर करने वाली हूँ मेरी pregnancy की Ultrasound Report. मुझे baby boy हुआ था तो ये मेरी जो pregnancy की सारी रिपोर्ट्स हैं ये baby boy की है। तो इसके अलावा मेरी सारी रिपोर्ट है, यानी कि जो हम लोग पहला अल्ट्रासाउंड कराते हैं एन टी एन वी स्कैन वो भी है, दूसरा जो एनोमली स्कैन होता है यानी कि टिफा स्कैन या फिर टारगेट स्कैन जो बोलते हैं वो भी है, और इसके अलावा जो लास्ट में होता है एट मंथ में जो हमारा अल्ट्रासाउंड होता है उसकी रिपोर्ट भी है। तो सारे अल्ट्रासाउंड मैं आपको शेयर करने वाली हूँ और बताने वाली हूँ कि कैसे आप अपना अल्ट्रासाउंड देख के जान सकते हैं कि आपको क्या होने वाला है, बॉय या फिर गर्ल। तो चलिए वीडियो में एंड तक बने रहिए, वीडियो आपके लिए बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये है मेरा पहला अल्ट्रासाउंड जो कि एन टी एन वी स्कैन है। इसको मैं अभी आपको अच्छे से जूम करके दिखाऊंगी। और ये है मेरे लास्ट मंथ का अल्ट्रासाउंड और ये है मेरा टिफा स्कैन जो कि बहुत टाइम तक होता है, लगभग आधे घंटे तक होता है। तो चलिए ये सारे मैं आपको डिटेल में दिखाती हूँ कि कहाँ लिखा होता है कि आप baby boy होने वाला है या फिर बेबी गर्ल होने वाली है। जैसे कि आप देख सकते हैं ये है मेरा सबसे पहला स्कैन और जब मेरा ये स्कैन हुआ था तब जो बेबी था वो ग्यारह वीक फाइव डेज़ का था। इसमें सबसे पहली चीज़ आपको देखी जाती है कि आपकी हार्ट बीट क्या थी। अगर आपको जानना है कि baby boy होने वाला है या बेबी गर्ल होने वाली है तो वहाँ पे आप देखेंगी हार्ट बीट, यानी कि ये लिखा होता है FHR यानी कि फीटल हार्ट रेट। तो यहाँ पे जो मेरे baby boy की फीटल हार्ट रेट थी पहले अल्ट्रासाउंड में ये थी one forty four beat per minute. B P M का मतलब होता है बीट पर मिनट। तो यहाँ पे आप ये FHR देख सकती हैं। दूसरा लिखा होता है आपका प्लेसेंटा पोजीशन। तो मेरे पहले अल्ट्रासाउंड में कहीं से कहीं तक प्लेसेंटा पोजीशन नहीं दी गई हो, क्योंकि ये जो अल्ट्रासाउंड होता है इसको बोलते हैं एन टी एन वी स्कैन। इसमें दो चीज़ें मायने रखती हैं। सबसे पहला होता है नचल ट्रांसलूसेंसी, यानी कि आ, कितना आपका बेबी का जो एन टी है वो कितना है। दूसरा होता है नज़ल बोन प्रेजेंट है या नहीं है। इससे जाना जाता है कि बेबी की ग्रोथ किस तरीके से हो रही है। तो ये दो चीज़ें इसमें इंपॉर्टेंट होती हैं। अब मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ मेरा दूसरा अल्ट्रासाउंड है एनोमली स्कैन। इसमें अगर आप देखेंगे तो मेरे बेबी FHR थी यानी कि फीटल हार्ट रेट वो one one fifty three B P M थी। इसमें आपको बेबी की हार्ट बीट जो है वो बढ़ी हुई दिखाई देगी। तो यहाँ पे नॉर्मली ये होता भी है कि पहले महीने में जो होता है, हम लोग दूसरे महीने में जो स्कैन कराते हैं उसमें कम आती है और फिर बच्चे की हार्ट बीट जो होती है वो बढ़ भी जाती है। दूसरा आप देखेंगे प्लेसेंटा पोजीशन, क्योंकि प्लेसेंटा से ही ऐसा बोला जाता है कि पता चलता है बॉय होगा या गर्ल होगी। तो यहाँ पे मेरे प्लेसेंटा की जो पोजीशन देख सकती हैं वो एंटीरियर अपर सेगमेंट है, यानी कि प्लेसेंटा जो है वो आगे की तरफ है, पेट की साइड में है और ऊपर की साइड में है। अपर सेगमेंट का मतलब है वो ऊपर की साइड में है। तो यहाँ पे मेरा प्लेसेंटा जो था वो एंटीरियर था और ऐसा बोला जाता है कि एंटीरियर प्लेसेंटा जब होता है तो बेबी गर्ल होती है और पोस्टीरियर प्लेसेंटा जब होता है तो baby boy होता है। तो यहाँ पे जब मेरा अगर बेबी देखेंगी आपको आपको पता चलेगा कि मेरा बेबी जो था इस समय नाइनटीन वीक थ्री डेज़ का था।
ये जो अल्ट्रासाउंड होता है वो 19 या 20 वीक पे ही होता है। यहाँ पे मुझे ईडीडी भी पता चल गई थी, यानी कि मेरी एस्टिमेट डिलीवरी डेट क्या थी वो भी मुझे पता चल गई थी। तो ये चीज़ें जो होती हैं इस आ, में बहुत ज़रूरी होती हैं। ये बेबी का पूरी तरीके से ग्रोथ स्कैन होता है कि बच्चा अच्छे से डेवलप हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। तो ये जो अल्ट्रासाउंड होता है वो बहुत ज़रूरी होता है। इसके अलावा मैं अगर आपसे थर्ड अल्ट्रासाउंड शेयर करूँ, जो मेरी लास्ट ultrasound था मेरी pregnancy का, इसमें अगर आप देखेंगे तो मेरे बच्चे की जो FHR है यानी कि प्लेसेंट फीटल हार्ट रेट जो है वो 151 बीपीएम है, यानी कि इसमें जो बेबी की हार्ट बीट भी थी वो थोड़ी सी कम हो गई थी। और इसमें अगर आप देखेंगे कि मेरे बेबी जो था वो 34 वीक का लगभग हो चुका था। इसमें प्लेसेंटा की पोजीशन भी एंटीरियर ही लिखी हुई है। बहुत सारे लोगों की चेंज हो जाती है जैसे जैसे बच्चा ग्रोथ करता है उस हिसाब से चेंज हो जाती है। तो यहाँ पे आप देखेंगे कि एंटीरियर लिखा हुआ है। तो जैसे कि आपने मेरे तीनों स्कैन देखे pregnancy में और मुझे baby boy हुआ था, लेकिन बहुत सारी चीज़ें मेरी जो रिपोर्ट में थी वो ये बता रही थी कि आपको बेबी गर्ल होगी। ऐसा बोला जाता है कि बच्चे की जो हार्ट बीट होती है, FHR होती है, अगर ये 140 से कम है तो baby boy होता है और अगर 140 से ज़्यादा है तो बेबी गर्ल होती है। लेकिन मेरे बेबी की जो हार्ट बीट थी वो हमेशा 140 से ज़्यादा रही है। दूसरी चीज़ जो प्लेसेंटा के बारे में बोली जाती है कि प्लेसेंटा अगर एंटीरियर एंटीरियर है तो बेबी गर्ल होगी और पोस्टीरियर है तो baby boy होगा। तो मेरे साथ ये भी चीज़ गलत थी। तो मैं बस यहाँ पे यही कहना चाहती हूँ कि इन सब चीज़ों के चक्कर में ना पड़ें, अपनी pregnancy को एंजॉय करें, जो भी टाइम है वो अच्छे से निकालें। इन चीज़ों का अगर आप स्ट्रेस लेंगे तो जो आपका होने वाला बेबी है उसकी ग्रोथ पे असर पड़ेगा और भगवान के अलावा ये चीज़ कोई नहीं जानता है कि आपको बेबी क्या होने वाला है। तो इन सब चीज़ों के चक्कर में ना पड़े, सिर्फ और सिर्फ अपनी pregnancy पे ध्यान दें, अच्छे से खाएं पिएं और मज़े करें, बिल्कुल भी स्ट्रेस ना लें। I hope कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। वीडियो यूज़फुल रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। Thank you, thank you so much for watching. Thank you.